हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे FINENESS TEST OF CEMENT और fly ash through Blain's air permeability test as per I S code 4031 part 2 में दिया हुआ है। अब हमको क्या-क्या APPARATUS रिक्वायर्ड है उसके बारे में बात करेंगे।
इसको हम लोग कहते हैं सेल। जो आप देख रहे हो सिलेंड्रिकल टाइप का होता है, इसको सेल कहते हैं। इसकी लेंथ होती है 50 एम एम और जो अंदर का डायमीटर होता है वो होता है 12 एम एम। जो इसके ऊपर आता है इसको बोलते हैं हम प्लंजर, जो इसके ऊपर फिट बैठ जाता है। इसको राउंड करके पूरी तरह देखिए फिट बैठ गया। यह है परफोरेटेड डिस्क। परफोरेटेड डिस्क इसके अंदर 1 एम एम के होल होते हैं, 1 एम एम परफोरेटेड डिस्क बोलते हैं, जो उसके अंदर लगती है। नेक्स्ट आता है अब यह है हमारा filter paper. Filter paper होता है जो इसके ऊपर fineness निकालने के काम आता है, वाइट कलर का होता है, इसको filter पेपर कहते हैं। अब हो गया, आपको नेक्स्ट दिखाते हैं। ये हो गया जो सामने दिख रहा है, ये हो गया यूट्यूब manometer. ये हो गया इसका वाल को क्लोज ओपन, ये हमारा यूट्यूब manometer हो गया। इसके अंदर मरकरी भरी जाती है। हमको इस लेवल से और इस लेवल तक ले जाना है। ये हमारा प्रेशर देने के लिए पंप हो गया। ये हमारे सेल को इसके अंदर फिट कर दिए, कैप के यूट्यूब manometer के अंदर फिट कर दिए। Take 2.14 gram of cement और fly ash sample. You can see that our reading is 2.14 gram. Now we have to add perforated disc into the cell. You can see that we have added perforated. अब परफोरेटेड डिस्क के ऊपर filter पेपर रखेंगे। अब इसको पेन या कोई भी स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसके अंदर फिट कर देंगे। अब हम इसके अंदर जो सेल के अंदर है, जो हमारा वेट ऑफ सैंपल लिया था, वो सेल के अंदर डाल देंगे पूरा का पूरा। पहले परफोरेटेड डिस्क, फिर filter पेपर, उसके बाद हमारा सैंपल लगा दिए। जैसे कि आप देख पा रहे हैं पूरा सैंपल इसके अंदर जा चुका है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारी प्लंजर है, प्लंजर को इसके ऊपर, जैसे कि आप देख रहे हैं, प्लंजर को इसके ऊपर हम रख देंगे और टाइट से बंद कर देंगे एकदम। देखिए टाइट से बंद कर दिया। अब हम इसको यूट्यूब manometer के ऊपर रख दिए हैं। अब हम प्रेशर देंगे इसके अंदर। पहले वॉल खोलेंगे ताकि प्रेशर देने के लिए वॉल खोल दिया। अब हम इसके ऊपर प्रेशर देंगे, कहाँ तक देंगे, अब हम इसके ऊपर प्रेशर दे रहे हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, एक तरफ से यूट्यूब manometer का फंक्शन ही होता है, एक तरफ से प्रेशर देंगे, दूसरी तरफ राइज हो जाएगा।
तो अब हम प्रेशर देखो बॉटम इससे तक, इससे दो रेड लाइन दे रखी है, उसके बॉटम हिस्से तक देंगे। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आप दे चुके हैं। अब हम पहले कैप खोल देंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। इस TEST को परफॉर्म करने के लिए हमको एक स्टॉप वॉच भी चाहिए, तो हम एक स्टॉप वॉच यानी मोबाइल में ले लेंगे, कहीं पे भी ले लेंगे। ये एक स्टॉप वॉच हो गई। अब हम फिर प्रेशर वापस से उतना ही बढ़ाएंगे। ये देखिए प्रेशर बढ़ा के प्रेशर बढ़ाया, ठीक है। अब हम इस वाल को क्लोज कर देंगे, वाल क्लोज हो गया। अब हम धीरे धीरे इसको छोड़, अब इसको छोड़ देंगे। और यूट्यूब manometer में दो रीडिंग्स होती है, दो पॉइंट दिए होते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक प्रेशर को जाने में कितना टाइम लगता है, इसी से हम fineness निकालेंगे। अब हम छोड़ चुके हैं, देखिए धीरे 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 प्रेशर लाइन बढ़ रही है, बढ़ रही है। अब वो मेन दूसरी मार्किंग तक पहुँच जाएगी, तब हम टाइमिंग नोट कर लेंगे। जैसे कि आप देखेंगे, अभी हम आपको जूम करके भी दिखाएंगे रीडिंग को। ये देखिए दो मार्किंग दे रखी है, पहली, पहली ऊपर उस टॉप मार्किंग तक पहुंच जानी चाहिए। अभी हमको टाइम लग रहा है नाइनटीन सेकेंड, तो ये बढ़ता जाएगा टाइम। इसके बाद कैल टाइम आने के बाद हम एक कैलकुलेशन करेंगे, तो टाइम बढ़ता जाएगा। अभी हम स्टॉप वॉच में टाइम स्टॉप कर देंगे। हमारा टाइम आया thirty five second, thirty five second आ गया। अब हम वापस से उसको सेल को निकाल लेंगे और अब हम कैलकुलेशन करेंगे सेपरेटली।
अब हम आते हैं कैलकुलेशन पोर्शन के ऊपर। कैलकुलेशन करेंगे, ब्लेन्स का फॉर्मूला होता है, ब्लेन्स निकाला जाता है हमको स्पेसिफिक surface area के फॉर्म में, सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम के फॉर्म में। तो ब्लेन्स का फॉर्मूला होता है के इंटू अंडर रूट टी। तो के का हमारा कांस्टेंट वैल्यू होता है five twenty three point zero five seven five four seven और टाइम is equal to जो हमने अभी एक्सपेरिमेंट किया है उसके अंदर दो manometer दे रखे थे, यहाँ से यहाँ तक रीच करने में कितना टाइम लगा, दो में एक manometer के अंदर रीडिंग दिख रखी थी, यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में कितना टाइम लगता है। तो हम अब आते हैं इस वैल्यू को पुट करते हैं, five two three zero point zero seven हमारा टाइम आया था, टाइम is equal to आया था thirty five point zero two second. तो हम इस रीडिंग को पुट करने के बाद कितना आ रहा है हमारी रीडिंग, ये आ जाएगी three zero nine five three one seven centimetre square per gram. अब हम आते हैं कुछ स्टैंडर्ड वैल्यू दे रखी है जो कि हमारे एग्जाम के अंदर इम्पोर्टेंटली पूछी जाती है अक्सरली। तो हमारा पहला क्वेश्चन आता है high alumina cement and OPC के लिए कितना नंबर, क्या स्पेसिफिक surface area होना चाहिए। तो ये होता है should not be less than two two five zero, बाईस सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम से कम नहीं होना चाहिए। For PPC cement should not be less than तीन हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम से कम नहीं होना चाहिए। थर्ड नंबर पे आता है हमारा रैपिड हार्डनिंग cement और लो हीट cement के लिए आता है बत्तीस सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम से कम नहीं आना चाहिए। फोर्थ आता है हाइड्रोफोबिक cement, जिसमें आना चाहिए रीडिंग पैंतीस सौ पचास, पैंतीस सौ, सॉरी, सॉरी, पैंतीस सौ सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम से कम नहीं आना चाहिए। फिफ्थ आता है I R S T forty, ये एक नई टाइप के cement होता है जिससे हम CONSTRUCTION के अंदर कास्ट करते हैं स्लीपर फॉर रेलवे।
स्लीपर फॉर रेलवे CONSTRUCTION के अंदर जो सीमेंट यूज की जाती है उसको बोलते हैं I R S T forty. इसके अंदर हमको इस पर surface area thirty seven hundred या सैंतीस सौ सैंतीस सौ सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम से कम नहीं आना चाहिए। लास्ट हमारा सुपर सल्फेट सीमेंट, जिसकी हमको जिसकी हमको surface area चार हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम से कम नहीं आना चाहिए। Please like my channel, like, share and subscribe. Please like, share, subscribe my channel. अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में फ्रीली पूछ सकते हैं। Thank you everyone.